काली टोपी, काला चश्मा और सूट बूट के ऊपर लंबा सा काला ओवरकोट पहने हुए एक आदमी चार जून की सुबह हैती की सड़कों पर अपनी जीत का जश्न मनाने के लिए निकला। वो ऐसा तानाशाह था जो इस देश की सत्ता में दूसरी बार वापसी कर रहा था, लेकिन जीत का जश्न मनाने का उसका जो तरीका था उसे देखकर लोग ये सोच रहे थे कि जिसे उन्होंने वोट दिया था वो तो ये शख्स था ही नहीं, ये तो कोई और ही है। पब्लिक को एड्रेस करने का उसका स्टाइल आज बिल्कुल बदला हुआ था। तंत्र मंत्र का जानकार होने का उसका दावा इतना तगड़ा था कि उसके अकॉर्डिंग उसने तंत्र मंत्र के जरिए अमेरिका के तत्कालीन राष्ट्रपति जैक कैनेडी की हत्या कर दी। दरअसल इस राष्ट्रपति ने अमेरिका के राष्ट्रपति की एक गुड़िया बनाई और उस गुड़िया में ये सुइयां चुभोता था। इतना ही नहीं, उसके अकॉर्डिंग उसके तंत्र मंत्र में इतनी शक्ति है कि कोई गोली उसे छू भी नहीं सकती। लोग आने वाले वक्त को लेकर शंका कर ही रहे थे और उनकी ये शंका जायज भी थी, क्योंकि उसने आने वाले समय में अपने ही देश के हजारों लोगों को मौत की नींद सुला दिया। हमारे साथ इस वीडियो में आखिर तक आप बने रहिए। हम लेकर आए हैं एक ऐसे तानाशाह की सच्ची कहानी जिसे सुनने के बाद डेफिनेटली वोटर भी पछताए होंगे। Hispaniola Caribbean group of Ireland का एक द्वीप है जो कैरेबियन समंदर में मौजूद है और इसी आइलैंड पर हैती बसा हुआ है। इसके ईस्ट में डोमिनिकन रिपब्लिक, वेस्ट में क्यूबा मौजूद है। ये देश कभी फ्रांस का गुलाम हुआ करता था। फ्रांस के लोग यहाँ के गरीब और ब्लैक पॉपुलेशन को गुलाम बनाकर उनसे बेगारी करवाते थे। गन्ने के खेतों में काम कराया जाता था। इन परेशानियों से मुकाबला करते हुए ब्लैक लोगों ने विद्रोह कर दिया और नेपोलियन की सेना को भी हरा दिया। अठारह सौ चार में हैती आजाद हो गया, मगर इस आजादी की कीमत हैती को आने वाले एक सौ सत्ताईस सालों तक चुकानी पड़ी। हैती दुनिया का पहला ब्लैक रिपब्लिक तो बन गया, लेकिन फ्रांस ने गुलामों को आजादी देने के एवज में उस समय डेढ़ लाख करोड़ रुपयों का हर्जाना मांगा और हैती लंबे समय तक इस कर्ज को भरता रहा, लेकिन फिर भी पूरा नहीं भर पाया। अगर आप चैनल पर नए हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि नए नए वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। इन्हीं कंडीशन में चौदह अप्रैल उन्नीस सौ साठ को हैती की राजधानी पोर्ट आओ प्रिंस में डुवाल डुवेलियर के यहाँ एक बेटे का जन्म होता है। इस बेटे का नाम फ्रांसवा रखा गया। पिता स्कूल टीचर थे और मां बेकरी की दुकान करती थी। स्कूल की पढ़ाई पूरी होने के बाद उसने मेडिकल में दाखिला ले लिया और डॉक्टर बन गया। उन दिनों हैती में एक ऐसी बीमारी फैल रही थी जिससे शरीर में फोड़े फुंसी हो जाते थे। डॉक्टर फ्रांसवा ने पूरे देश में घूम घूम कर लोगों का इलाज किया। कम पढ़े लिखे लोगों के बीच डॉक्टर फ्रांसवा बड़ी ही जल्दी फेमस हो गए और वो वुडू की परंपराओं में विश्वास करते थे, इसीलिए उन्होंने फ्रांसवा को papa doc बुलाना शुरू कर दिया। इसी पॉपुलैरिटी को डॉक्टर फ्रांसवा ने पॉलिटिकल फील्ड में इस्तेमाल किया और वहां की सरकार में मिनिस्टर बन गया। हालांकि जल्द ही हैती में तख्ता पलट हुआ और papa doc को सात साल के लिए अंडरग्राउंड रहना पड़ा। साल उन्नीस सौ छप्पन में वो वापस आया। उसी साल हैप्पी में चुनाव होने वाले थे, जिसमें papa doc ने भी अपनी उम्मीदवारी का दावा पेश किया। वो चुनाव जीता और राष्ट्रपति बन गया। इस समय तक papa doc एक सॉफ्ट नेचर का आदमी था। उसके कंधे हमेशा झुके रहते थे, लेकिन वो हमेशा अच्छे कपड़े पहनकर रहा करता था। धीरे बोलना और हल्की सी मुस्कुराहट उसकी पहचान बन गई। उसके नेचर का फायदा उसे चुनाव में मिला। उसने लोगों से कहना शुरू कर दिया कि हमारे देश के सत्ता पर मुलाटों का कब्जा है, जिनकी जनसंख्या केवल दस प्रतिशत है। अगर हम सत्ता में आए तो इन लोगों को देश से बाहर निकाल देंगे। दरअसल मुलाटे उन लोगों को कहा जाता था जो गोरे और काले माता पिता की मिक्स संतान हुआ करते थे, यानी माता पिता में से कोई एक गोरी चमड़ी का होता था और कोई काला। papa doc ने इन्हीं लोगों को हैती का दुश्मन करार दे दिया और लोगों को इनके खिलाफ भड़काने लगा। लेकिन अजीब बात यह थी कि उसने खुद ऐसी ही लड़की से शादी की जो कि खुद गोरी चमड़ी की थी। हैती का तानाशाह है papa doc अपने देश के लोगों की जिंदगी में डेथ किंग बनकर आया। उसने अपने ही देश के लगभग साठ हजार लोगों की हत्या करवा दी। वो अपने दुश्मनों को एसिड के तालाब में फिंकवा दिया करता था। साल उन्नीस सौ इकसठ की वो गर्म दोपहर उस समय कुछ ज्यादा ही गर्म हो गई, जब papa doc ने हेती में तेरह लाख बीस हजार सात सौ अड़तालीस वोटों से चुनाव जीता। चुनाव के जीतने का कारण यह था कि बैलेट पेपर में उम्मीदवार के तौर पर papa doc के अलावा और किसी का नाम नहीं था। लोगों को केवल यस या नो में ही वोट करना था। इसमें से निन्यानवे दशमलव निन्यानवे प्रतिशत लोगों ने हमें वोट किया। साल उन्नीस सौ इकसठ में जब उसने चुनाव कराए तो तमाम पार्टियों को बैन करा दिया गया और फोर्सफुली लोगों से केवल अपने ही नाम पर वोट डलवा दिए। उन्नीस सौ इकसठ में राष्ट्रपति बनने के बाद सबसे पहले papa doc ने साल उन्नीस सौ चौसठ में वहां के संविधान में बदलाव किया और खुद को हमेशा के लिए वहां का राष्ट्रपति घोषित किया। वहां की फौज को इतना सीमित कर दिया गया कि उसमें केवल पांच हजार जवान ही मौजूद थे। इसके बदले उसने अपनी खुद की एक आर्मी खड़ी की और उसके गुंडों की फौज को ही लोगों ने टॉन्टोन मकुटे नाम दिया। उसने अपने विरोधियों को जेल में डाल दिया, पत्रकारों को गायब कर दिया, जो भी उसका विरोध कर सकता था उसे देश से निकाल दिया। वो पूरी तरह से अय्याशियों में डूब गया। अमेरिका हेती के लोगों को जो भी फंड देता था वो सारा फंड राष्ट्रपति के खर्चे में ही पूरा खत्म हो जाता था। अमेरिका के लिए केवल ये बातें मायने रखती थी कि हैती में लोकतंत्र है और papa doc को वहां के लोगों ने चुना है। टॉन्टोन मकूटे ये वही नाम था जो papa doc की जीत की वजह था। दरअसल हैती के लोगों के बीच ये उस राक्षस का नाम था जो बच्चों को बोरी में बंद करके ले जाता था और फिर उन्हें खा जाता था। लोगों ने papa doc के पर्सनल फौजियों को टॉन्टोन मकुटे नाम दे रखा था। एक बार papa doc के बेटे को उसके एक विरोधी ने किडनैप करने की कोशिश की। हालांकि ये कोशिश सफल तो नहीं हुई, लेकिन इसकी वजह से papa doc इतना जबरदस्त गुस्सा हुए कि उन्होंने अपने फौजी दस्ते टूटे के चीफ लकनर कैम्ब्रोन को अपने पास बुलाया। हैप्पी के लोग इसे कैरेबियन का वैम्पायर कहकर बुलाते थे, क्योंकि वो अपने खाली टाइम में वहां के लोगों का ब्लड निकालकर अमेरिकियों को बेच दिया करता था और जब खून नहीं बिकता था तो उसको खुले में बहा देता था। उस दिन भी इसने कुछ ऐसा ही किया। हैती की राजधानी पोर्टो प्रिंस में एक पुराने फौजी का घर था। लखनर के लोगों ने उस फौजी के माता पिता को गोली मार दी और घर में आग लगा दी। उस समय घर में एक सात महीने का बच्चा था। मगर ये तो एक शुरुआत थी। papa doc का गुस्सा शांत करने के लिए गुनहगार का सिर काटकर चावल से भरी प्लेट में सजाकर उसके आगे पेश किया गया। राजधानी में हर जगह डेड बॉडीज बिखरी पड़ी थी और लोगों को यह भरोसा नहीं हो रहा था कि जिस राष्ट्रपति को वो प्यार से पापा कहकर बुलाते थे, अब वो मौत का फरिश्ता बन गया है। papa doc का एक और नाम था, उसे बैरन समेडी कहा जाता था। काले जादू और तंत्र मंत्र के लिए एक शब्द का इस्तेमाल होता है वुडू, जिसका मतलब होता है आत्मा। अगर इस वर्ड को कोई इंटरनेट पर सर्च करे तो ऐसी गुड़ियों की तस्वीर सामने आएगी जिनके शरीर पर सुइयां चुभोई गई हैं। बेसिकली ये एक चार सौ साल पुराना एक रिलीजन था जिसकी शुरुआत उस समय हुई जब स्पेन और फ्रांस जैसे देशों ने अफ्रीका और कैरेबियन लोगों को अपना गुलाम बनाना शुरू किया और उनका कन्वर्जन शुरू किया। इसके जवाब में लोकल पब्लिक ने अपने तमाम रिचुअल्स को मिलाकर एक नए रिलीजन की शुरुआत की जिसका नाम वुडू था। इस रिलीजन को फॉलो करने वाले मानते थे कि अलग अलग आत्माएं होती हैं जो दुनिया को चलाती हैं। इनमें से कुछ अच्छी होती है तो कुछ बुरी। इन्हीं आत्माओं में से एक आत्मा है बैरन समेडी, जो मौत के देवता के नाम से जानी जाती है। इसके हुलिये के अकॉर्डिंग वो काली टोपी पहनता था, काला चश्मा लगाता था, तीखी और तेज आवाज में बोलने के साथ साथ नशीले पदार्थों का सेवन करता था। ये काले कपड़े पहनता था। अचानक उन्नीस सौ साठ के दशक में इस तरह का एक जीवित व्यक्ति के लोगों के सामने प्रकट हो गया। वो कोई और नहीं, papa doc था। साल उन्नीस सौ सत्तावन से उन्नीस सौ इकहत्तर के बीच ये तानाशाह है हैती पर रूल करता रहा। हैती पर papa doc के तेरह वर्ष के शासन के दौरान साठ हजार लोगों को अपनी जान से हाथ धोना पड़ा। ये लोग गरीबी और भुखमरी के साथ साथ उसके अत्याचारों के शिकार होकर भी मरे। साल उन्नीस सौ इकहत्तर में papa doc को हार्ट अटैक आया और वो इस दुनिया से चल बसा। अगर आप सोच रहे हैं कि इसके बाद हैती में अत्याचार का युग खत्म हो गया होगा तो ऐसा नहीं है। उसका बेटा बेबी डॉग क्रूरता और अत्याचार करने के मामले में अपने बाप से भी दो कदम आगे निकला। तो comment बॉक्स में आकर इस तानाशाह के बारे में अपनी राय जरूर लिखिए। धन्यवाद।